भारतीय स्पेस सेक्टर लगातार अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर नए आयाम हासिल कर रहा है और इसमें न केवल इसरो की भूमिका है बल्कि हमारा प्राइवेट स्पेस सेक्टर भी उतना ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। हाल ही में चेन्नई स्थित एक स्टार्टअप ने एक रॉकेट लॉन्च किया और इस रॉकेट की खास बात यह थी कि इसमें पहली बार थ्री डी प्रिंटेड इंजन का इस्तेमाल किया गया था। तो आज इस वीडियो में हम इसी रॉकेट के बारे में बात करेंगे, इसी पूरे पूरा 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 रॉकेट क्या है, उसकी विशेषताएं क्या हैं, किसने लॉन्च किया है, भारत का प्राइवेट स्पेस सेक्टर, सेक्टर जो है वो कहां पर पहुंचा है, इससे जुड़ी जो तमाम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको हम आज समझने वाले हैं। मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है drishti IAS चैनल के इस नए वीडियो में। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले एक बार वीडियो की रूपरेखा को समझ लिया जाए। तो वीडियो में सबसे पहले हम न्यूज यानी खबर पे बात करेंगे, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको एक बार दोबारा से समझेंगे, रॉकेट के बारे में, रॉकेट लॉन्च कर, करने वाली कंपनी के बारे में। इसके अलावा जो रॉकेट लॉन्च हुआ है उस पूरे मिशन की विशेषता क्या है, एक बार उसको भी समझने की कोशिश करेंगे, उससे जुड़े पॉइंट भी जानेंगे और स्पेस क्षेत्र में निजी कंपनियां जो हैं वो किस तरह से काम कर रही हैं उन पर भी बात करेंगे। इसके अलावा एक प्रश्न पर भी चर्चा होगी, प्रश्न आपका प्रीलिम्स का है और आप कमेंट बॉक्स में उस सवाल का जवाब दे सकते हैं। इसके अलावा जो पूरा टॉपिक है आपका जीएस पेपर थ्री से जुड़ा हुआ है और आप इसे साइंस एंड टेक्नोलॉजी यानी कि विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के सेगमेंट से जोड़ करके देख सकते हैं। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले एक बार वीडियो की रूपरेखा को हमने यहाँ पर देख लिया है और रूपरेखा के बाद सबसे पहले बातचीत की जाए खबर की, तो खबर से जुड़े जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको अगर आप समझें तो चेन्नई का एक स्टार्टअप है, स्टार्टअप का नाम है, कंपनी का नाम है Agnikul Cosmos private limited. Short form में आप इसको याद रख सकते हैं, Agnikul नाम की एक कंपनी है जिस कंपनी ने एक रॉकेट लॉन्च किया है। रॉकेट लॉन्च किया गया है श्रीहरिकोटा से और श्रीहरिकोटा कहां पर है? श्रीहरिकोटा है आंध्र प्रदेश में। तो इस पूरे रॉकेट को जो लॉन्च किया गया है ये single piece three D engine, three D printed engine का, का इस्तेमाल किया गया है और ऐसी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करने वाला ये पहली तरह का अपना रॉकेट है। रॉकेट के नाम की बात करें आप, रॉकेट का नाम है Agnibaan sub orbital technology demonstrator. Short form में आप इसको अग्नि Agnibaan कह सकते हैं। Agnibaan जो है वो Agnikul द्वारा स्थापित धनुष नाम का एक निजी लॉन्च पैड है जिसके माध्यम से इसको लॉन्च किया गया है। इसके अलावा इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पर एक और है जो आपको समझना है कि ये भारत में पहली बार नहीं हुआ है कि किसी कंपनी ने, किसी प्राइवेट कंपनी ने कोई रॉकेट लॉन्च किया है। इससे पहले भी भारत में स्काई रूट नाम की कंपनी थी जिसकी ओर से पहला भारत का जो है निजी रॉकेट लॉन्च किया गया था और ये भी श्रीहरिकोटा से लॉन्च हुआ था और उस रॉकेट का नाम था विक्रम। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है और ये जो नाम विक्रम है ये विक्रम साराभाई के नाम पर रखा गया था। तो ये हमने सबसे पहले यहाँ पर खबर पे बात की, खबर के बारे में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट थे उनको समझा। आपको जो याद रखना है Agnikul स्टार्टअप का नाम याद रखना है, थ्री डी प्रिंटेड टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की गई है, Agnibaan रॉकेट का नाम है, इसके अलावा धनुष नाम का एक निजी लॉन्च पैड इस्तेमाल किया गया है और स्काई रूट जो है इससे पहले जो है प्राइवेट जो है रॉकेट लॉन्च कर चुका है।
तो ये हमने सबसे पहले खबर को देखा। अब एक बार इस मिशन की विशेषताओं पर बात कर लेते हैं। तो ये जो पूरा आपका मिशन है, इस मिशन में आपको प्रमुखतः तीन दो विशेषताएं देखने को मिलेंगी। पहली विशेषता इसकी यह है कि इसका जो सेमी क्रायोजेनिक इंजन है, सेमी क्रायोजेनिक इंजन जिसमें आपका आपको लिक्विड और गैसियस दोनों तरह की टेक्नोलॉजी मिलेगी, तो जो सेमी क्रायोजेनिक इंजन है वो पूरी तरह से थ्री डी प्रिंटेड टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल करते हुए तैयार किया गया है। और ऐसी बात नहीं है कि ये three D printed technology space sector में पहली बार इस्तेमाल हुई है, इससे पहले भी स्पेस हार्डवेयर इस्तेमाल, स्पेस हार्डवेयर का निर्माण करने में थ्री डी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है, लेकिन ये पहली बार हुआ है कि किसी कंपनी ने थ्री डी प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए रॉकेट का इंजन तैयार किया है और उस इंजन को सफलतापूर्वक लॉन्च भी किया गया। तो ये हमें पहली बार देखने को मिला है। अब ये जो थ्री डी प्रिंटेड इंजन है, इसका कोई भी घटक जो है वो गतिशील नहीं है, इसमें कोई भी जो है गतिशील भाग आपको देखने को नहीं मिलेगा, मोबाइल पार्ट कोई भी देखने को नहीं मिलेगा। पूरा एक ही हार्डवेयर का पीस है जिसको थ्री डी प्रिंटेड टेक्नोलॉजी के जरिए तैयार किया गया है। तो यहाँ पर कोई भी वेल्डिंग नहीं मिलेगी आपको, कोई भी जॉइंट्स नहीं मिलेंगे, क्योंकि आपने देखा होगा कि जब इंजन तैयार किए जाते हैं तो अलग-अलग पार्ट्स को एक साथ जोड़ा जाता है, वहां पर आपको वेल्डिंग मिलती है, जॉइंट्स मिलती है, तो इसकी वजह से त्रुटि की जो संभावना है, एरर की जो संभावना है वो बढ़ जाती है। लेकिन अब क्योंकि इस पूरी टेक्नोलॉजी में एक ही हार्डवेयर का पीस है, यहाँ पर कोई भी जॉइंट नहीं है, कोई भी वेल्डिंग नहीं की गई है, तो अब इसकी वजह से यहाँ पर त्रुटि की जो संभावना है वो संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट बात है जिसको आपको याद रखना है। इसके अलावा इसकी दूसरी विशेषता, इस पूरा जो आपका Agnibaan रॉकेट है उसकी दूसरी विशेषता यह है कि इसको पहली बार किसी निजी कंपनी द्वारा विकसित लॉन्च पैड के माध्यम से लॉन्च किया गया है। और उस लॉन्च पैड का क्या नाम है? लॉन्च पैड का नाम है धनुष। अभी तक क्या होता था कि अभी तक भारत में जितने भी रॉकेट लॉन्च किए जाते थे, चाहे वो प्राइवेट कंपनी लॉन्च करती हो चाहे वो इसरो लॉन्च करता हो, सभी रॉकेट इसरो के श्रीहरिकोटा में जो दो लॉन्च पैड मौजूद हैं उनके माध्यम से लॉन्च होते थे। लेकिन अब अग्नि, ये जो आपकी कंपनी है Agnikul, इस कंपनी ने अपना स्वयं का रॉकेट लॉन्च पैड बना लिया है। हालांकि उस लॉन्च पैड को बनाने में भी इसरो के इंफ्रास्ट्रक्चर का इस्तेमाल किया गया है, इसरो की सहायता ली गई है, लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि वो उस Agnikul का अपना प्राइवेट लॉन्च पैड है। तो अब Agnikul को इसरो पर डिपेंड रहने की जरूरत नहीं है। Agnikul जब चाहे अपनी सहूलियत के हिसाब से किसी भी समय रॉकेट को लॉन्च कर सकती है और दूसरी कंपनियों के रॉकेट को भी अपने लॉन्च पैड के माध्यम से लॉन्च किया जा सकता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। तो दो विशेषताएं हमने यहाँ पर समझी। अब एक बार बात की जाए कि भारत का जो निजी क्षेत्र है, स्पेस क्षेत्र है, वहां पर आपको कौन-कौन सी निजी कंपनियां मिलेंगी, उनकी, उनकी क्या स्थिति है, उसको अगर एक बार आप समझा जाए तो Agnikul और स्काईरूट जो दोनों कंपनियां हैं, ये दोनों कंपनियां स्पेस क्षेत्र में निजी क्षेत्र की हिस्सेदारी बढ़ाने की सरकार का जो प्रयास रहा है, सरकार की जो कोशिश रही है, उस कोशिश के हिस्से के तौर पर इसको देखा जा सकता है, उस कोशिश के एक बेहतर उदाहरण के तौर पर इसको देखा जा सकता है। लेकिन ये दो के, केवल ऐसी दो कंपनियां नहीं है जो, जो कि भारत में स्पेस सेक्टर में काम कर रही हैं। भारत में एक दर्जन से ज्यादा कंपनियां हैं जो कि अंतरिक्ष क्षेत्र के अलग-अलग हिस्सों में जो है काम कर रही हैं। चाहे आप सैटेलाइट की बात करें, चाहे आप अंतरिक्ष आधारित एप्लीकेशंस की बात करें, चाहे आप हार्डवेयर की बात करें, चाहे आप कम्युनिकेशन डेटा सेंटर्स की बात करें, अलग-अलग सेगमेंट्स में आपको अलग-अलग प्राइवेट कंपनियां देखने को मिल जाएंगी। और इसके अलावा भारत सरकार की ओर से भी प्राइवेट सेक्टर को बढ़ावा देने, खासतौर पर स्पेस क्षेत्र में प्राइवेट सेक्टर को बढ़ावा देने की बहुत कोशिश की जा रही है। बीते दिनों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खुद जो स्पेस सेक्टर के तमाम एंटरप्रेन्योर्स थे, जो तमाम उद्यमी थे, उनसे मुलाकात की थी। इसके अलावा भारत सरकार जो है या फिर भारत का जो स्पेस सेक्टर है वो अन्य देशों, जो, जो भारत का कूटनीतिक फ्रेमवर्क रहा है, जो डिप्लोमेटिक फ्रेमवर्क रहा है, उसमें भी भारत का स्पेस सेक्टर एक इंपॉर्टेंट एलिमेंट के तौर पर, एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट के तौर पर सामने आया है। और अब इस पूरी स्पेस डिप्लोमेसी का इस्तेमाल करते हुए भारत दूसरे देशों को न केवल भारत में निवेश करने के लिए आकर्षित कर रहा है, निवेश करने के लिए आमंत्रित कर रहा है, बल्कि भारत अपनी इस पूरी टेक्नोलॉजी के माध्यम से दूसरे देशों को आमंत्रित कर रहा है कि वो अपने रॉकेट को हमारे देश के माध्यम से, हमारे देश की जो टेक्नोलॉजी है उसके माध्यम से लॉन्च कर सकते हैं। तो अगर धीरे-धीरे इसी तरह से प्रयास जारी रहते हैं तो हमारा स्पेस सेक्टर जो है, खासतौर पर हमारा प्राइवेट स्पेस सेक्टर जो है, वो अमेरिका के प्राइवेट स्पेस सेक्टर के बराबर आ सकता है, जहां पर स्टारलिंक, इसके अलावा बहुत सारी कंपनियां हैं जो वर्तमान स्पेसएक्स हो गया, बहुत सारी कंपनियां हैं वहां पर जो काम कर रही हैं प्राइवेट सेक्टर में और रॉकेट लॉन्च किए जा रहे हैं। और इसरो भी इसी तरफ आगे बढ़ रहा है, इसरो भी लगातार कोशिश कर रहा है, भारत सरकार भी कोशिश कर रही है कि भारत में जो प्राइवेट कंपनियां हैं उन प्राइवेट कंपनियों को सही ढंग से डेवलप किया जाए ताकि वो हमारे स्पेस सेक्टर, स्पेस इकोनॉमी में और ज्यादा कंट्रीब्यूशन कर सकें। तो ये हमने बेसिकली यहाँ पर समझा कि स्पेस सेक्टर में निजी कंपनियों की हिस्सेदारी किस लेवल पर पहुंच गई है और सरकार उसको लेकर के क्या प्रयास कर रही है। अब अंत में एक सवाल पर बात हो जाए, प्रश्न जो है वो आपका प्रीलिम्स का है और सवाल आपसे पूछा गया है कि भारत में पहला निजी रॉकेट लॉन्च पैड किस कंपनी द्वारा विकसित किया गया है। हमारे ऑप्शन है option A Skyroot rocket, option B Agnikul, option C Agniastra, option D space for all. और इसके अलावा आपको यह भी बताना है कि ये जो पहला निजी रॉकेट लॉन्च पैड है इसका नाम क्या है, इसका नाम भी आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो इसी नोट के साथ वीडियो को समाप्त करते हैं और उम्मीद है कि इस वीडियो में जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर चर्चा हुई है वो आपको समझ में आए होंगे। और अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।